ओम शांति। मेरा ये सौभाग्य था कि जब मैं जीवन में मुझे कौन सा मार्ग अपनाना है, क्या लक्ष्य लेना है, क्योंकि ऐसा लगता था कि जिस तरह से हम अपनी दिनचर्या है, प्रातः उठते हैं, किसी को जॉब करनी है, चलो दिन भर खाना जो खाना है, फिर रात को सो गए, तो उससे मेरी कभी संतुष्टि नहीं होती थी। मुझे ये लगता था कि ये जीवन अपने कुछ लक्ष्य की प्राप्ति के लिए है और सेवा के लिए भी ज़रूर है, क्योंकि इतना सब तन मन धन जो कुछ प्राप्त होता है उसको सेवा में लगाना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जीवन में उससे खुशी भी मिलती है और दूसरों को जो प्राप्ति होती है, सुख मिलता है, तो उसकी भी बहुत खुशी होती है। तो इस तरह से ये खोज में होते होते मेरा जब सं, संपर्क ब्रह्मा कुमारी ईश्वरी विश्वविद्यालय से हुआ, ऐसे मैं ग्यारह वर्ष की थी जब हमारे यहाँ लौकिक में सभी दादियाँ जो उस समय पर हमारी बड़ी बहनों की तरह थी, वो हमारे यहाँ पर आती थी। उनको देखते ही एकदम ऐसे दिव्यता का अनुभव होता था, सच्चाई प्रत्यक्ष दिखाई देती थी। ऐसे लगता था जैसे एकदम सच्चाई साफ और सफ़ेद वस्त्रधारी तो थी, परंतु सबके चेहरे पर बहुत लाइट, बहुत दिव्यता थी। तो वो लोग जब भी बैठते थे ब्रह्मा बाबा की बातें हम सबको सुनाते थे परिवार में। तो मेरे मन में बहुत हुआ कि मैं ब्रह्मा बाबा से मिलूं। तो ब्रह्मा बाबा का दिल्ली में आना हुआ, तो मैं बाबा से मिलने के लिए गई। तो मेरे मन में हमेशा ऐसा होता था कि लक्ष्य ऊंचा है, मूल्य भी जीवन में होने चाहिए, परंतु एक संतुलित जीवन हो। जैसे मैं देखती थी कि अगर कोई योगी है या कोई गुरु है तो वो अपने उस तरह की लाइफस्टाइल से रहते हैं, लेकिन एक बिल्कुल नॉर्मल नेचुरल लाइफ भी हो और एक ऊंच आदर्श वाली जीवन भी हो, ऐसे मेरे अंदर में खोज रहती थी। तो जब मैंने ब्रह्मा बाबा को देखा तो बहुत साधारण कहेंगे परंतु बहुत रॉयल, और एकदम कमरा भी जो था वो बहुत साधारण था, कोई सोफा कोई फर्नीचर ऐसा नहीं था, बहुत साधारण था। परंतु उनका बोलना, मेरे से जो वार्तालाप की, उनके एक एक शब्द में इतनी महानता थी कि मैंने सोचा कि ये ये ठीक लगता है। फिर तो पता चला कि बहुत बड़ा परिवार है, बहुत बड़ा ईश्वरी परिवार है, तो उसकी भी बहुत खुशी हुई। और सबसे बड़ी बात ये अच्छी लगी कि Brahma Baba ने कैसे माताओं बहनों को हर तरह से तैयार किया है। उनमें रूहानियत भी थी, दिव्यता भी थी, परंतु हर कार्य करने में वो लोग बहुत निपुण थे, बहुत ही हर बात को एक्यूरेट करते थे। तो कर्म और योग का जो संतुलन था वो मुझे बहुत पसंद आया, क्योंकि हम बैठे ही रहें, meditation करें, बस योग करें और हमारे कर्म में वो दिव्यता ना हो, महानता ना हो, तो ये तो दो बातें अलग हो जाती है ना। परंतु कर्म करते हुए व्यवहार, संबंध और जिसको जो भी कोई व्यापार करते हैं, कोई जॉब करते हैं, सब कुछ करते हुए हम अपने लक्ष्य, जो लक्ष्य है ही अपनी संपूर्ण स्थिति, एक ऐसी स्थिति जिसमें हमारा मन शांत हो, हमारी बुद्धि स्थिर हो, हमारा स्वभाव संस्कार में बहुत प्यार और मिठास हो। तो वो सब बातें मैंने Brahma Baba में देखी। वो जो भी कुछ कहते थे तो उसमें तीन बातें मुझे विशेष लगी। एक तो जैसे बाप की तरह समझाते थे, Brahma Baba बाप की तरह हर बात प्रेम से बैठ के समझाते थे, परंतु टीचर की तरह फिर पढ़ाते थे, शिक्षा देते थे। जो आप सबको मालूम ही है कि सवेरे बाबा की मुरली चलती है, वो हमारी पढ़ाई है, ईश्वरी पढ़ाई है। और गुरु के रूप में सारे दिन के लिए हमको डायरेक्शन देते थे या आज्ञा भी देते थे। तो ये जो बाप, टीचर और गुरु का संबंध मुझे अनुभव हुआ, उससे सीखने को तो मिला ही, लेकिन एक ईश्वरी जन्म, बचपन, एक तरफ मैं उस समय यूनिवर्सिटी में भी थी और दूसरी तरफ अंदर में मैं ईश्वर की संतान हूँ, तो वो अंदर बालकपन भी बहुत पसंद आता था। और टीचर तो देखो एक साल नहीं, दो साल नहीं, सारी जीवन की पढ़ाई है। और गुरु की तरह गाइड बनकर हमको साथ मिलता रहता है। तो जब परमात्मा Brahma Baba के द्वारा ईश्वरी ज्ञान देते थे, सत्य की पहचान, स्वयं की पहचान, परमात्मा की पहचान, ये सृष्टि एक नाटक है, ये सारा ज्ञान प्राप्त करते करते मैंने देखा कि जो बात बहुत करने में संभव लगी, सहज लगी, वो ये था कि जो आपकी मान्यता है तो जैसा सोचो वैसा बोल और वैसा कर्म। ये एक बहुत बड़ा उदाहरण था Brahma Baba के जीवन का, जो अभी भी मन में कुछ होता है कि क्या सोचे क्या बोले, तो एकदम Brahma Baba की तरफ ध्यान जाता है कि देखो बाबा का सोच कैसा था। फिर एक ऐसा संतुलन था जिसमें आप साइलेंस भी करो और बोलो भी, बीच-बीच में साइलेंस करो और बोलो भी। तो ये जो साधना थी, अभ्यास था, वो मुझे बहुत पसंद आता था। ये नहीं कि सिर्फ साइलेंस करनी है या सिर्फ दिन भर बोलना ही है, नहीं, उसका संतुलन हो। और फिर मैंने देखा कि एक बहुत बड़ा और संतुलन था बाबा के जीवन में कि वो इतने इतने प्यार इतने प्यार करने वाली आत्मा, परंतु इतना ही फिर अनासक्त भी थी। नहीं तो जब प्रेम होता है तो उसमें मोह भी आ जाता है, आसक्ति भी आ जाती है, लेकिन ऐसा नहीं, बहुत बहुत न्यारे और बहुत प्यारे थे। इसी प्रकार से Brahma Baba ने शुरू से सभी बच्चों को हर प्रकार की सुविधा, हर प्रकार का भोजन बाबा बनवाते थे, परंतु बाबा हमेशा कहते थे, बच्चे शरीर निर्वाह तो खाना ही है, लेकिन आसक्ति ना हो। तो सब कुछ होते हुए भी आसक्ति ना हो।
एक होता है वैराग्य है कि आप सब कुछ छोड़ दीजिए, आसक्ति है तो आप वही सोचिए और ओवर सब कुछ ज़्यादा से ज़्यादा करिए। बाबा से किसी ने पूछा, बाबा जीवन में एम्बिशन होना चाहिए कि मुझे सब प्राप्त हो। बाबा ने कहा हाँ एम्बिशन होना चाहिए पर लोभ नहीं होना चाहिए। इसका मतलब जीवन में सफलता हो, क्योंकि सफलता बहुत ज़रूरी है। लेकिन मुझे ये वैराग्य है कि मेरे को सफलता से कोई मतलब नहीं है। तो मैंने देखा कि बाबा ने जीवन में हमको कैसे हर कदम में सफलता भी हो परंतु उसका अहंकार नहीं हो। किसी भी तरह की परिस्थिति आए पर अपना जो अनादि स्वरूप है, मैं शांत स्वरूप हूँ, प्रेम स्वरूप हूँ, पवित्र स्वरूप हूँ, तो हर परिस्थिति में अपनी स्वस्थिति अनादि स्वरूप की हो, तो अनादि स्वरूप की स्वस्थिति होने से कोई भी परिस्थिति में हम लोग उसको विघ्न नहीं देखते, पर यही सोचते हैं कि ये भी कोई सहयोग है। तो Brahma Baba की एक संतुलित जीवन इतनी दिव्य, इतनी महान, हर प्रकार से, कितना बाबा की ये अलौकिक जीवन, spiritual लाइफ, और साथ साथ बिल्कुल ही जैसे एक मानव की जीवन होनी चाहिए, दिनचर्या होनी चाहिए। हाँ, कुछ ऐसे डिसिप्लिन ज़रूर होते थे जो मुझे लगता है कि बहुत ज़रूरी भी है। तो बाबा ने जो शिक्षा दी सहज rajyoga की, जिसमें हमको रॉयल्टी, राजाई और योग, जिसमें हमको आ, ऐसा संन्यास नहीं कि घर छोड़ दिया, लेकिन ऐसा संन्यास जिसमें पांचों विकारों का संन्यास, तो हर कुछ जो सीखा वो बिल्कुल अलौकिक था, न्यारा था, बहुत ही सहज यात्रा रही। और मैं अभी भी अपनी जीवन में Brahma Baba को उनके फरिश्ते रूप में अपने साथ अनुभव करती हूँ। और जो भी मुझे गाइडेंस चाहिए, डायरेक्शन चाहिए, मैं Brahma Baba को देख करके उनको ही फॉलो करती हूँ। और आज हम सभी का दिल से Brahma Baba के लिए जो प्यार है, एक शिक्षक और रक्षक के रूप में, एक साथी और साक्षी के रूप में हमारे साथ वो अभी भी हैं और रहेंगे। ओम शांति।